तो कम समय एक समय भखते वाड़ा एकी कैटर हो जाए तो ऐसी समस्याओं का हल निकाल लगें कि कोशिश कर रहे हैं इसलिए ये सारा क्या है ठीक है कि सी सी टेस्ट इसे गूड स्टेप बाई दा कमिशन तो फर आज इसमें आप रिफॉर्मेटिक पर रहे हैं पर आपने नौर्बलाजिशन का जो प्रसेस किया है उसके बारे में ना एक्स्पेरियन किया है और ये प्रिसेंटाइल जो आप एक नया कहां से उसको क्या आने की जुरूरत थी इस प्रसेंटाइल में यूर किलिंग दा मेरिक आप जो सी सी में कौमनेजरी टेस्ट में जो मार्क्स आते हैं उसके बाद सोश्यो एक्रामिक के मार्क्स एड़ कीजिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ये कुछ निया है मैं छोटा सा पता नहीं इस पता किसी स्टूडेंट्स के एटी मार्क्स हैं तो आप उसको प्रसेंटाइल में टाप पर माँके आप उसको सो मार्क्स नहीं जाते हैं इस ग किसी जुरूरत क्या है प्रिसिडिन्टाइल करने की डाबनी जी की प्रसीजर क्या जरूरत क्या इस बात की जो मिचा मेरिटोरियस है कर उसके 80 80 नमबर आते हैं अगर सोचलिक पर पांच नमबर आते हैं साथ नमबर आते हैं एड कीजिए नहीं आते दो उस भी 64 60 ने के वहला ओए बादी यह ़िए जिए तरह बहुत लंबी हो जाएगी इस नहीं उसे नहीं है ऐसे इस पर मता दूआ बात बताना चाहूंगा इनको कि जिसे अब बड़ी संक्षा में जिसमें पहले बताया कि फोस्टे कम होती है एकजाम देने वाले बहुत रुग आजाते हैं इसमें या तो उन सब को एक ही बैच में और उसके इतनी सारे सेंटर बनाके इतनी सारी फोस लगाके दस लाग, आट लाग, पंदरा लाग जितने हैं उन सब का एक्जाम एक ही शिफ्ट में एक ही स्थान पर कराया जाए फिर नूटलाइशन की जुरूरत नहीं होती लेकिन अगर उसको कोई मालोस स्थाफ सेलेक्श इंकमिशन ही किया, कि हम एक साथ तराने में सक्षम नहीं है हम तो दस लाग हैं तो दो दो लाग पांच शिफ्टों में कराएंगे और पांच शिफ्टों में पेपर भी बाँच अलग लग होंगे अलग लग होंगे, तो उनका जो हार्डशिप का लेवल है हर एक पेपर का, ये अलग लग होता है आप तो बहुत इन विशों में से पारंगत होंगे, रहे होंगे ये नूटलाइशन कोई यहां पहली बार हुआ ऐसा नहीं है ये देश और दुनिया का नियम है आप पता कर लीजिये और एक्षी जानकारी नहीं तो मैं लाके देदूँगा मैं लाके देदूँगा मैं वो बता रहा हूँ, वो बता रहा हूँ उस पे आगे चल रहा हूँ लेकिन ये नहीं है, ये बात स्थिक नहीं है जहां एक ही लेवल का एक ही टेस्ट चार अलग लग शिफ्टों में कराया जाता है और चार उसके प्रशन पत्रों होते हैं तो हार्डशिप के लेवल पर उसको नूटलाइज किया जाता है एक पेपर थोड़ा सा कठेना आ गया उसे नमबर कम आएंगे एक पेपर थोड़ा आसान आ गया उसे नमबर ज़्यादा आएंगे तो ये भी बच्चे बहुत कोटों में जाकर खड़े हो जाते सुन लीजिए सुन लीजिए अब सुनने का भी थोड़ा मादा रखना चाहिए ना सुनने का मादा नहीं मैं समझा रहा हूं फिर भी नहीं सुन रहा है तो इसलिए आप पता है मैं पता करा के दूँगा आपको किस-किस बोड में किस-किस कमिशन में कब-कब यह नूटराइशन हुए और अब कहा-का चल रहा है तो वो नूटराइशन का पहली बार किया, यह बाद ठीक है कि यह पहली बार JW, UPSC में भी Neutralization होती है यानि यह तो All-India Exam है इन में भी Neutralization होती है तो Neutralization नहीं होती है, इसा नहीं है तो और भी गोड़ों में बता दें गलाके अब उसको Neutralization इसलिए करना पड़ता है कि आसान और मुश्कल पेपर आते रहते हैं अब उसमें पहली बार यह किया यह बात भी सकते हैं, यहां कभी नहीं होगा पहली बार किया, तो थोड़ी उसे चूक होई वो चूक भी सुईकारत है जो फार्मूला, जो लगाना चाहिए था वो किसी ने उनको गाइड कर दिया जिसने गाइड किया उनके यहां शोशो एकनमक नमबर नहीं होते हैं उन्हें निका कि जो भी नमबर अचीव करेंगे जो स्टूडेंट उस पर नौलाशन करेंगे और उस साब से, मैरे टुना दीजी वहाँ कोई जिसने गाइड किया वहाँ यह नहीं थे क्या शोशो एकनमक शोशो एकनमक जोडने के बाद बहुत उल्टा पल्टा हो गया जब उल्टा पल्टा हो गया तो फिर वो जा थी कोट में गए कोट ने कहा कि ने इसका ठीक रास्ता निकाल के लाओ फिर जो अलग से जहां ये शोष्ण veg20Kत की बात जिनको जानकारी है जो इसका सॉल्ल कर सकते हैं उनको फार्मॉला बदल करके उनका कराया और फार्मॉला बदल करके कोर्ट में उसको देखा दिया यो ठीक है ठीक होने के बाद ये बहुए अगार आगे आएगी कि पहले के रिजल्ट में फिर दूसरा जो ठीक रिजल्ट निकला है तो कुछ दो एक सु लोगों का उथर कुछ भी हो गया है दो सो लोग पहले चैन हो गए जो निकले है वो इसलिए हमने तो जो ठीक है करना है जो गलत मैं नहीं करना है चाहे अपना स्टैप हमको वापस में लाना पड़े है गलत चीज़ को वापस लेने में हमें कोई अतराज नहीं आपते हैं दन्यवाद जो अपने बड़ती शुरू करी जी उस दिन करना चाहिए था और आप लोग जितनी पोस्टें बचे हुई है जो आइनिंग से पहले वाई में ट्रिक कराओ बहुत कफला है बहुत लोग गलत पलत परचे दे रहे हैं अधर श्मौदा है अधर श्मौदा है दो दिन के तीन दिन की चर्चा में